नमस्कार, आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ अम्ल वर्षा के बारे में। तो अम्ल वर्षा का नाम आपने अवश्य सुना होगा। आपको मालूम है, मैं इसके पहले भी और वीडियो अपलोड कर चुका हूँ जिसमें मैंने आपको पर्यावरण के नोट्स को डिफाइन किया है और यहाँ पर मैंने जो भी एनवायरनमेंट के नोट क्रिएट किए हैं, ये सभी नोट्स मैंने आसान भाषा में लिखे हैं। और आपने देखा होगा कि मैंने अभी तक जो वीडियो अपलोड किए हैं वहाँ पर जो भी बेसिक कॉन्सेप्ट रहे हैं मैंने उनको समझाया है। मैं ऐसा इसलिए करता हूँ क्योंकि जब आप थ्योरेटिकल चीज़ों को पढ़ते हैं और जब आप इनको अच्छे से समझते हैं तो आप अपनी परीक्षा में पूछे जाने वाले एमसीक्यू को भी अच्छे से तैयार कर पाते हैं। तो बात यह है कि अगर आप वास्तव में अच्छे से अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो पहले आपको अपने सब्जेक्ट का जो बेसिक थ्योरेटिकल मैटर होता है उसे पढ़ना चाहिए, क्योंकि जो एमसीक्यू होते हैं वो एमसीक्यू आपके थ्योरी से तो ही निकलते हैं। अगर आपने कभी थ्योरी को समझने का प्रयास नहीं किया है तो एमसीक्यू कितने याद करेंगे आप, क्योंकि एग्जाम्स में हर हमेशा जो एमसीक्यू होते हैं मोस्टली ऐसा करते हैं कि वो रिपीट नहीं होते हैं, उसको किसी न किसी तरीके से चेंज कर देते हैं। तो अब भाई अगर चेंज किए जाएंगे तो अगर उन्हें हमें करना है तो उसके लिए बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। इसलिए मैं आपके साथ बेसिक थ्योरी को शेयर करता हूं, आप इसको पढ़िएगा, समझिएगा। और यहाँ पर मैं जो पीडीएफ अपने हाथों से क्रिएट करता हूँ ये आपके लिए बेहद उपयोगी है और आप इसे प्राप्त भी कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाएं, टेलीग्राम का लिंक आज के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। आप ध्यान रखिए कि अगर आप सच में अच्छे से समझना चाहते हैं तो आपको बेसिक थ्योरी पढ़नी होगी। और मैं पहले जो वीडियो अपलोड कर चुका हूं बेसिक थ्योरी से संबंधित, आप उनको भी देखिएगा तो आप निश्चित ही अपनी समझ को पढ़ा बढ़ा पाएंगे और एग्जाम्स में आने वाले एमसीक्यू को भी सही कर पाएंगे। तो आज हम समझने वाले हैं एसिड रेन अर्थात अम्ल वर्षा के बारे में। तो अगर हम अम्ल वर्षा को समझना चाहते हैं तो पहले ये समझें कि अम्ल क्या होता है। अम्ल, आपने अम्ल और क्षार के बारे में सुना होगा। देखिए, अगर सरल भाषा में कहूँ तो अम्ल ऐसे पदार्थ होते हैं जो कि खट्टे होते हैं, जैसे कि नींबू, और क्षार ऐसे पदार्थ होते हैं जो कि कड़वे होते हैं, जैसे कि आपका साबुन। अब बात यह है कि हम कैसे पता करते हैं कोई चीज़ अम्लीय है, कोई चीज़ क्षारीय है। इसके लिए एक स्केल होता है जिसे हम बोलते हैं पीएच स्केल। जो पीएच स्केल होता है इसका रेंज, इसका प्रसार जीरो से लेके चौदह तक होता है और इसमें एक मिड पॉइंट होता है आपका ये सेवन। सेवन शो करता है उदासीनता को, यानी अगर किसी पदार्थ का जो वैल्यू है पीएच स्केल पर अगर वो सात है तो वो उदासीन होगा। जैसे कि पानी, जो जल होता है ना ही खट्टा लगता है ना ही वो क्षारीय लगता है, उदासीन होता है। तो हम कह सकते हैं जो पानी है उसका जो पीएच वैल्यू है वो कितना होता है, सात होता है। अगर हम सात से आगे बढ़ते चले जाएंगे, जितना हम फोर्टीन के करीब जाएंगे वो चीज़ उतनी ही ज़्यादा क्षारीय होगी, और हम इस तरफ जीरो के जितना करीब आएंगे वो चीज़ उतनी ही ज़्यादा अम्लीय होगी। तो अब आप समझ गए होंगे कि अम्ल और क्षार का क्या मैटर है। तो अब बात करते हैं अम्ल वर्षा के बारे में। तो हमें नाम से ही पता चलता है ऐसी वर्षा जिसमें अम्ल हो। तो अब बात यह है कि भाई वर्षा में अम्ल कैसे आ जाते हैं, तो इसका कारण ये होता है कि हमारे एनवायरनमेंट में ऐसे कुछ पॉल्यूटेंट्स, कुछ ऐसे प्रदूषक होते हैं जिसकी वजह से वर्षा जल में अम्ल मिल जाता है और वही वर्षा अम्ल वर्षा कहलाने लगती है। तो यहाँ पर आगे देखिएगा, वर्षा जल में अम्लों की ज़्यादा मात्रा की उपस्थिति को हम अम्ल वर्षा कहते हैं। जब वर्षा में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अम्ल मिल जाए तो उसे हम अम्ल वर्षा कहते हैं। लेकिन आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना है कि जब वर्षा का पीएच मान पाँच दशमलव छः से कम हो तब भी हम उसको अम्ल वर्षा कहते हैं। जैसे पीएच स्केल पर अगर सेवन उदासीन होता है तो सेवन के पहले छः आता है, तो छः भी तो आपका अम्ल होता है, अम्लीय होता है। लेकिन अम्ल वर्षा जब भी कहलाते हैं जब पीएच स्केल पर वैल्यू 5.6 से कम हो जाए, तो आप इसे अच्छे से ध्यान रखिएगा। इसके बाद जब वर्षा का पीएच मान चार से कम हो जाता है तो वह जल जैव समुदाय के लिए अत्यंत हानिकारक हो जाता है। अम्ल वर्षा तो पाँच दशमलव छः से कम की हो जाती है, लेकिन अगर हमारे एनवायरनमेंट में ज़्यादा ऐसे प्रदूषक हैं और ज़्यादा ही अम्लीय वर्षा होती है और ऐसी अम्लीय वर्षा जिसका पीएच मान चार से भी कम हो जाए तो वह बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होती है। अब हमें ये समझना है कि ये जो अम्ल वर्षा होती है, अम्ल वर्षा में कौन-कौन से प्रदूषक सहायक होते हैं या फिर कौन से प्रदूषक उत्तरदायी होती हैं, अर्थात जिनके वजह से अम्ल वर्षा का निर्माण होता है। आपकी परीक्षा की दृष्टि से ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपको समझना है कि कौन-कौन से यौगिक हैं या फिर आपके तत्व हैं जो कि अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी होते हैं। आप इन सभी को समझिएगा और आगे चल के मैं आपके साथ कुछ एमसीक्यू भी शेयर करूंगा, तो ये सभी आपके लिए बहुत ही उपयोगी होंगे। तो यहाँ पर मैंने कुछ लिखा है, तो आप देखिए पहला यहाँ पर सल्फर है। देखिए सल्फर आपका प्राकृतिक स्रोत से उत्पन्न होता है और मानव निर्मित स्रोत से भी उत्पन्न होता है। आप यहाँ पर एक एक पॉइंट को ध्यान रखना क्योंकि इन्हीं से संबंधित प्रश्न परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। तो अगर मैं प्राकृतिक स्रोत की बात करूं तो प्राकृतिक स्रोत में जो सागर होते हैं, जो प्लैंकटन व वनस्पतियों की जो सड़ने की प्रक्रिया होती है और जो जैविक प्रक्रियाएं होती हैं, इन सभी की वजह से सल्फर उत्पन्न होता है। और मानव निर्मित स्रोत के अंतर्गत कोयले का जो जलना होता है और जो पेट्रोलियम पदार्थ होते हैं, कच्चे तेल का जो परिशोधन किया जाता है और जो धातु शोधन किया जाता है, तो इन सभी चीज़ों से भी सल्फर उत्पन्न होता है। और ये मानव निर्मित स्रोत हैं। मानव निर्मित स्रोत आप जानते हैं ह्यूमन एक्टिविटीज़ लगातार बढ़ती चली जा रही है, जिसकी वजह से सल्फर उत्पन्न होता है और सल्फर हमारे पर्यावरण में ज़्यादा मात्रा में हो जाता है और बाद में यह अम्ल वर्षा का कारण भी बनता है। तो आप ये अच्छे से ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट आता है नाइट्रोजन।
तो आपको याद रखना है जो नाइट्रोजन होता है ये भी प्राकृतिक स्रोत से उत्पन्न होता है और मानव निर्मित स्रोत से उत्पन्न होता है। अब प्राकृतिक स्रोत में आकाशीय विद्युत से उत्पन्न होता है, जो आप देखते हैं बादलों में जो आकाशीय विद्युत होती है, जैसे हम बोलते हैं बिजली कड़क रही है, उस टाइम पर वहाँ पर नाइट्रोजन उत्पन्न होता है। ज्वालामुखी उद्गार के समय नाइट्रोजन उत्पन्न होता है और जैविक गतिविधियों से उत्पन्न होता है। मैं आपको बता दूँ, पिछली बहुत सारी परीक्षाओं में यह पूछा जा चुका है कि आकाशीय विद्युत के दौरान कौन सा तत्व निकलता है और ज्वालामुखी उद्गार के समय कौन सा तत्व निकलता है। इस तरह के दोनों प्रश्न पूछे जा चुके हैं, तो आप ध्यान रखिए यहाँ पर नाइट्रोजन इसका सही उत्तर है। अब यहाँ पर आता है मानव निर्मित स्रोत। तो मानव निर्मित स्रोत के अंतर्गत जो जंगलों में आग लग जाती है, तेल और कोयला और जो गैस का दहन होता है, इसके माध्यम से नाइट्रोजन निकलता है और ये क्या करता है, अम्ल वर्षा में सहायक होता है। अब यहाँ पर मीथेन, मीथेन भी मानवीय स्रोत से उत्पन्न होता है और प्राकृतिक स्रोत से उत्पन्न होता है। मानवीय स्रोत से जो धान के खेत होते हैं और जो कोयला खनन होता है और जो गैस ड्रिलिंग होती है, इन सभी से मीथेन उत्पन्न होता है। पिछली परीक्षाओं में धान के खेतों में कौन सी गैस निकलती है ये पूछा जा चुका है। कोयला खनन के समय कौन सी गैस निकलती है ये भी पूछा जा चुका है, तो आप इसे ध्यान रखिएगा। और इसके बाद जो आता है प्राकृतिक स्रोत, इसमें आर्द्र भूमि, पशु और दीमक, इन सभी से भी मीथेन गैस उत्पन्न होती है। पशु में जो जानवर होते हैं उनके जो मल होता है, गोबर कहते हैं जिसको, उससे भी मीथेन उत्पन्न होती है। आर्द्र भूमि मतलब जहाँ पर जो वेटलैंड्स होते हैं वहाँ पर भी मीथेन उत्पन्न होती है। तो आप इनको अच्छे से ध्यान रखिएगा। यहाँ पर एक पॉइंट आता है आर्द्र भूमि। आर्द्र भूमि दिवस के बारे में मैं पहले आपको बता चुका हूँ और ये दिवस कब मनाया जाता है ये भी मैं पहले बता चुका हूँ। तो आज मैं आपके लिए यहाँ पर एक क्वेश्चन छोड़ता हूँ, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और अगर आप जानते हैं तो निश्चित ही आप कमेंट करके बताइएगा कि आर्द्र भूमि दिवस कब मनाते हैं। इसके बाद आता है कार्बन मोनोऑक्साइड, CO को हम कार्बन मोनोऑक्साइड कहते हैं। तो इसके भी प्राकृतिक स्रोत होते हैं और मानवीय स्रोत होते हैं। मानवीय स्रोत के अंतर्गत कार्बन मोनोऑक्साइड बायोमास के जलने से उत्पन्न होता है, औद्योगिक स्रोत से उत्पन्न होता है, धूम्रपान से उत्पन्न होता है और विभिन्न कुछ वाहनों से भी उत्पन्न होता है। और प्राकृतिक स्रोत के अंतर्गत ज्वालामुखी से और जीवजनन की प्रक्रियाओं के द्वारा कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न होता है। तो आप इन्हें सीधा सीधा याद रखिएगा, परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं कि कब उत्पन्न होता है, कैसे उत्पन्न होता है, और परीक्षा में पूछा जाता है कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो कि आपके अम्ल वर्षा के लिए सहायक होती हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट आता है कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड आपका मानवीय स्रोत और प्राकृतिक दोनों से है। मानवीय स्रोत में आपका जीवाश्म ईंधन के जलने से है, औद्योगिक प्रक्रियाओं से है और डिफॉरेस्टेशन अर्थात वनोन्मूलन से है। और प्राकृतिक में श्वसन, सागर में और अपघटन यानी जो चीज़ों का सड़ने गलने की प्रक्रिया होती है, डिकम्पोजिशन होता है, तो वहाँ पर भी कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है। और आप जानते हैं श्वसन प्रक्रिया के दौरान सी ओ टू निकलता है। तो यहाँ पर ये टू द पॉइंट चीज़ें हैं, आप इनको याद रखिएगा बिकॉज क्वेश्चन ये ऐसे ही क्रिएट किए जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए, मैं आपसे नाइट्रोजन के बारे में बात किया था, तो आपको ध्यान रखना है कि नाइट्रोजन के ऑक्साइड के तीन प्रकार होते हैं। यह बहुत ही खास यहाँ पे एक पॉइंट है, आपको याद रखना है कि नाइट्रोजन जिस जिसमें पाया जाता है, जैसे कि आपका ये नाइट्रोस ऑक्साइड है और इसके बाद यहाँ पे नाइट्रस ऑक्साइड है, इसके बाद यहाँ पे नाइट्रिक ऑक्साइड है और यहाँ पे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है। ये सभी चीज़ें हैं जब एनवायरनमेंट में पहुँचती हैं तो वहाँ पर विशेष प्रक्रिया के दौरान इनसे नाइट्रोजन अलग हो जाता है और वो नाइट्रोजन क्या करता है, अम्ल वर्षा का कारण बनता है। आपको यहाँ पर जानकारी के लिए बताना चाहूँगा, जो आपका नाइट्रिक ऑक्साइड एनओ होता है, ये आपके ओजोन लेयर को भी नुकसान पहुँचाता है। अब यहाँ पर मैंने लिखा है कि ये जो कंपाउंड थे यहाँ पे यौगिक थे, इनमें से नाइट्रोजन टूट जाता है या फिर यौगिक रूप में भी ये अम्ल वर्षा का कारण बनते हैं। और इसके बाद एन एच थ्री अमोनिया आता है, अमोनिया भी एसिड रेन में सहायक होता है क्योंकि अमोनिया में एन नाइट्रोजन पाया जाता है और ये नाइट्रोजन विशेष प्रक्रिया के दौरान जब वायुमंडल में टूट जाता है तो फिर ये क्या करता है, एसिड रेन का कारण बनता है। और आपको मैं बताना चाहूँगा कि सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में ध्यान देने से पता चला था कि एसिड रेन से ताजमहल अपनी चमक खोता जा रहा है। मैंने यहाँ पर ताजमहल नहीं लिखा है तो आप ध्यान रखिए, यहाँ पे ताजमहल के बारे में है। ताजमहल की जो चमक है वो वास्तव में पहले से कम हो गई है, जिसकी वजह ये है कि ताजमहल जिस एरिया में है यानी आगरा में, उसके आसपास मथुरा है और उन क्षेत्रों में बहुत सारी ऑयल रिफाइनरीज हैं, यानी वहाँ पर तेल शोधन का कार्य होता है। तो वहाँ पर बहुत सारे ऐसे पॉल्यूटेंट्स होते हैं जो कि आसमान में निकलते हैं, वायुमंडल में इकट्ठे होकर वर्षा के दौरान वो अम्ल वर्षा का कारण बन जाते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि भाई अम्ल वर्षा से नुकसान क्या-क्या होते हैं। तो अम्ल वर्षा के नुकसान बहुत तरीके से होते हैं, यानी सभी तरीके से यह मानव पर, जंतुओं, जानवरों पर और उसके बाद जो हमारे निर्जीव चीज़ें होती हैं जैसे कि बिल्डिंग्स, स्मारक, वहाँ पर भी इसकी वजह से बहुत नुकसान होता है। मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं। स्थलीय और जलीय दोनों तरह के जीव प्रभावित होते हैं, चाहे वो स्थल पर रहते हों चाहे वो जल में रहते हों। इमारतों और स्मारकों को भी हानि पहुंचती है। भूमिगत जल स्रोत पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। जिस जल का पीएच मान पाँच से कम हो वहाँ मछलियाँ मर जाती हैं। आपने कई बार देखा होगा कि किसी तालाब में या नदियों में कई बार मछलियों के मरने की घटनाएँ होती हैं, तो हो सकता है कि वहाँ पर पीएच जो वैल्यू है वो बहुत कम हो गया हो। इसके बाद मृदा का जैविक एवं रासायनिक गुण प्रभावित होता है। जो हमारी मिट्टी होती है उसका जो केमिकल जो कंपोजिशन है तो उसमें भी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। और यहाँ पर बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखा है कि निम्न मृदा पीएच मृदा के सूक्ष्म जीवों की संख्या में कमी लाते हैं। आप जानते हैं कि हमारे मिट्टी में बहुत सारे बहुत ही मुख्य महत्वपूर्ण सूक्ष्म जीव होते हैं जो कि कुछ जैविक प्रक्रिया करते रहते हैं और जिसकी वजह से जो मिट्टी होती है उसको तोड़ते रहते हैं, जिसके माध्यम से फसल अच्छी होती है या फिर कहा जाए कि जो मरी हुई चीज़ें होती हैं उसको सड़ाते गलाते रहते हैं। ऐसे कुछ ऐसे कुछ जीव होते हैं। लेकिन प्रॉब्लम जब होती है जब मृदा का पीएच वैल्यू बहुत कम हो जाता है तो उन जीवों की डेथ हो जाती है, जिसकी वजह से जो एक नेचुरल सिस्टम है चीज़ों को सड़ाने गलाने का वो ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से और भी समस्याएँ खड़ी होने लगती हैं। और मानव पर आंखों में जलन, दृश्यता में कमी, श्वसन जैसी और भी समस्याएं होने लगती हैं। तो आज मैं आपके साथ यहाँ पर जो भी नोट्स शेयर किया हूँ दैट इज़ रियली इंपॉर्टेंट. अगर इससे देखा जाए तो हम कम से कम 20 क्वेश्चन क्रिएट कर सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पर समझना है, जो जो मैं आपके साथ पॉइंट शेयर किया था उनको पढ़िए, समझिए और परीक्षा के लिए आप अच्छे से तैयारी कीजिए। टेलीग्राम पर ज़रूर जाइएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा और वहाँ पर पीडीएफ को प्राप्त कीजिएगा। So thanks for watching this video.